और आप कौन होते हैं बात कहने वाले कि मैं एक साल में उसकी वर्दी उतरवा लूंगा, नौकरी चली जाएगी? है कौन आप? आप प्रधानमंत्री हैं। अरे देश की जनता ने आपको चुना है, आज आप गलती से मिनिस्टर हैं, कुछ दिनों बाद यही जनता आपको मिनिस्टर रहने देगी, नहीं रहने देगी, तो महाराष्ट्र सरकार, महाराष्ट्र की जो जनता है वो तय करेगी। इतना घमंड आपके अंदर आ गया कि आप इतने अच्छे पुलिस ऑफिसर, जो इतना कर्मठ ऑनेस्ट ऑफिसर है, जो आज अपना अपनी जान हथेली पे लेके महाराष्ट्र में काम कर रहे हैं, आप उनकी नौकरी के पीछे पड़ेंगे। आप हैं कौन भाई? आप ये सोचिए कि पाँच साल बाद आप मिनिस्टर रहेंगे कि नहीं। आप ये सोचिए उनकी नौकरी तो वो साठ साल बासठ साल जब तक की एज है सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी की, उनकी रहेगी नौकरी। आप अपना सोचिए कि पाँच साल बाद चुनाव आप जीतेंगे कि नहीं, महाराष्ट्र की जनता वापस आपको जिता के इस गद्दी पे बिठाएगी कि नहीं, अपनी चिंता करिए। Sameer Wankhede की नहीं, Sameer Wankhede के लिए तो Twitter पे हैशटैग चल रहा है। Sameer Wankhede तो आइकॉन है, Sameer Wankhede तो बहुत बड़े ऑफिसर हैं, Sameer Wankhede देश के युवाओं का गौरव है, Nawab Malik साहब हमारा गौरव नहीं है। सिर्फ आर्यन खान की बात नहीं है इस केस में, इस केस में इंटरनेशनल ड्रग पेडलर्स की बात है। और जिस तरीके से Nawab Malik Sameer Wankhede को रोक रहे हैं काम करने से, बहुत बड़ा शक जाता है कि क्यों ऐसा है कि महाराष्ट्र के बड़े नेता हों, चाहे महाराष्ट्र के बॉलीवुड के बहुत बड़े नायक अभिनायक हों, ये लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं कि ये चाहते ही नहीं कि इसका पर्दाफाश हो, जो इंटरनेशनल नेक्सस है उसका पर्दाफाश किया जाए। प्रॉब्लम क्या है? कल इन्होंने एक्सटॉर्शन के केसेस के भी चार्जेस लगाए, तो एक्सटॉर्शन के केसेस के चार्जेस क्यों लगाए? उन्होंने तो कहा कि मैं छुट्टी लेके अपने डिपार्टमेंट से मालदीव अपने परिवार के साथ गया था, दुबई में कभी गया ही नहीं। आप किसी की सिस्टर को, किसी की वाइफ को, किसी को खुद को, एक अच्छा अधिकारी इस देश में काम नहीं कर सकता। जब अधिकारी काम नहीं करते तो आप ये कहते देखो ये अधिकारी जो है ये काम नहीं करते। आज जब अधिकारी काम कर रहा है, अपनी जान की परवाह नहीं कर रहा है, आप अधिकारी के पीछे, उनकी बहन के पीछे, उनकी पत्नी के पीछे पड़ गए। ऐसा ना हो Nawab Malik साहब, जब जनता आपके पीछे पड़ जाएगी तो आप कहीं के नहीं रहेंगे। Nawab Malik साहब के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या है कि इनको सपने आते हैं। जैसे सुशांत सिंह राजपूत के केस में जब ड्रग्स का एंगल आया या कंगना रनौत का एंगल आया या अर्नब गोस्वामी साहब के बारे में बात हुई, तो इन्होंने एक स्टिंग ऑपरेशन एक सामने आया था जिसमें इन्होंने ये कहा था कि अभी कुछ दिनों में अर्नब गोस्वामी आप कुछ ऐसा हो जाएगा कि ये परेशान हो जाएगा, सुसाइड कर लेगा। तो इनको इस तरह के दौरे और सपने आते रहते हैं। तो Nawab Malik साहब को दौरे आने की एक बीमारी है, तो सबसे पहले तो इनको एक अच्छे से अस्पताल में जाके अपना इलाज आना चाहिए, और अस्पताल वही कूपर हॉस्पिटल जहाँ पे सबको भेजते हैं, वहाँ इनको खुद जाना चाहिए। दूसरी चीज़, Nawab Malik साहब का क्या कनेक्शन है आर्यन खान के केस से? Nawab Malik साहब का क्या कनेक्शन है ड्रग एंगल से? Nawab Malik साहब का क्यों ऐसा, उनको इतनी तकलीफ क्यों हो जाती है जब Sameer Wankhede पूरे महाराष्ट्र में, पूरे देश में, जब NCB आज इतना बढ़िया काम कर रही है, जो मुंबई के जोनल डायरेक्टर है Sameer Wankhede साहब, आज वो नार्को टेररिज्म के खिलाफ इतनी बड़ी जंग, इतनी बड़ी लड़ाई बॉम्बे में रह के कर रहे हैं, मुंबई में रह के कर रहे हैं, क्यों Nawab Malik साहब को तकलीफ होती है? मुझे तो समझ नहीं आ रहा है कि अगर महाराष्ट्र की सफाई हो रही है, महाराष्ट्र में अगर आप ड्रग्स, चरस, गांजा लेने वालों की सफाई कर रहे हैं, अगर सेंट्रल एजेंसी इतना बड़ा काम कर रही है, इसकी तकलीफ Nawab Malik को क्यों है? इसका जवाब तो Nawab Malik, ये रिश्ता क्या है? ड्रग एंगल, आर्यन खान, शाहरुख खान, ये इनसे Nawab Malik साहब का क्या एंगल है और Sameer Wankhede से इतना वो क्यों चिढ़े हुए हैं? ऐसा तो नहीं है कि उनके दामाद वाला जो एंगल था इससे हो सकता है चिढ़े हुए हैं, क्योंकि बहुत दिनों तक उनको भी बेल नहीं मिली, तो वो तकलीफ, वो कुंठा, वो तकलीफ, वो गुस्सा शायद अंदर से है, इसलिए वो Sameer Wankhede पे बार बार अटैक करते हैं।
मैम, उन्होंने बयान भी दिया है कि मैं Sameer Wankhede की एक साल में वर्दी उतरवा दूंगा, और पहले भी बयान देते रहे हैं कि ये जो Sameer Wankhede एक साल से ये मुंबई में आके बॉलीवुड पे अटैक कर रहे हैं, उद्धव सरकार को कमज़ोर कर रहे हैं, इस पे क्या बोलेंगे?
देखिए, उद्धव सरकार को तो किसी ने कमज़ोर नहीं किया। सबसे ज़्यादा अगर किसी ने कमज़ोर किया है तो इनका भगौड़ा एक्स कमिश्नर, इनका गृह मंत्री, वो दो करोड़ की उगाही वाला गृह मंत्री। तो अगर महाराष्ट्र सरकार की हम बात करें या उद्धव सरकार की बात करें तो सबसे ज़्यादा बदनामी अगर उस महाराष्ट्र सरकार को, सरकार को किसी ने दी है तो इनके ये दो बहुत बड़े धुरंधरों ने, तीसरा तो जेल में है, सचिन वाजे जेल में है। सचिन वाजे का जो आका था ये भगौड़ा एक्स कमिश्नर, वो उसका भी जो आका था वो गृह मंत्री। तो ये जो बार बार Sameer Wankhede पे बोलना, बार बार उन पे अटैक करना, सुशांत वाले केस में भी जब ड्रग का मामला आया तो उनकी गाड़ी पे अटैक हुआ था Sameer Wankhede पे। ऐसा क्यों है कि Sameer Wankhede जब जब कहीं कुछ काम करने जाते हैं तो ये बॉलीवुड के लोगों को तकलीफ हो जाती है, महाराष्ट्र सरकार के बड़े नेताओं को तकलीफ हो जाती है। इनको क्यों, ये क्यों नहीं चाहते कि वहां की सफाई हो, ये क्यों नहीं चाहते? मुझे तो लगता है कि Nawab Malik साहब शायद आर्यन खान के बचाव करते करते शायद बड़ी मछलियों का भी बचाव कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि कुछ बड़े लोग हों जिनको बचाने की साजिश चल रही है। और आप कौन होते हैं बात कहने वाले कि मैं एक साल में उसकी वर्दी उतरवा लूंगा, नौकरी चली जाएगी? है कौन आप? आप प्रधानमंत्री हैं। अरे देश की जनता ने आपको चुना है, आज आप गलती से मिनिस्टर हैं, कुछ दिनों बाद यही जनता आपको मिनिस्टर रहने देगी नहीं रहने देगी तो महाराष्ट्र सरकार, महाराष्ट्र की जो जनता है वो तय करेगी। इतना घमंड आपके अंदर आ गया कि आप इतने अच्छे पुलिस ऑफिसर, जो इतना कर्मठ ऑनेस्ट ऑफिसर है, जो आज अपना अपनी जान हथेली पे लेके महाराष्ट्र में काम कर रहे हैं, आप उनकी नौकरी के पीछे पड़ेंगे। आप हैं कौन भाई? आप ये सोचिए कि पाँच साल बाद आप मिनिस्टर रहेंगे कि नहीं, आप ये सोचिए उनकी नौकरी तो वो साठ साल बासठ साल जब तक की एज है सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी की, उनकी रहेगी नौकरी। आप अपना सोचिए कि पाँच साल बाद चुनाव आप जीतेंगे कि नहीं, महाराष्ट्र की जनता वापस आपको जिता के इस गद्दी पे बिठाएगी कि नहीं, अपनी चिंता करिए। Sameer Wankhede की नहीं, Sameer Wankhede के लिए तो Twitter पे हैशटैग चल रहा है। Sameer Wankhede तो आइकॉन है, Sameer Wankhede तो बहुत बड़े ऑफिसर हैं, Sameer Wankhede देश के युवाओं का गौरव है, Nawab Malik साहब हमारा गौरव नहीं है।
मैम, जहां एक तरफ इस्लाम में ड्रग्स और नशा और शराब जैसे चीज़ों को हराम बताया गया है, और एक मुसलमान होके खुद वो एक ड्रग्स लेने वाले का सपोर्ट कर रहे हैं, ड्रग्स के खिलाफ आवाज़ उठाने की जगह ड्रग्स का फेवर कर रहे हैं, इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, मुझे तो सबसे ज़्यादा ख़राब तब लगा जब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक जगह शायद ये कहा कि कम मात्रा में, शायद ऐसा कुछ कहा था कि कम मात्रा में भी जो लोग ड्रग्स ले रहे हैं NCB वाले उनके पीछे पीछे पड़े हैं। अरे कम मात्रा हो ज़्यादा मात्रा हो, पुड़िया गैंग तो पुड़िया गैंग है, चरसी गैंग तो चरसी गैंग है, गंजेड़ी तो गंजेड़ी है। आप गंजेड़ी को ये नहीं कह सकते ना कि वो गांजा नहीं ले रहा था, वो वहाँ पे गंगा जल ले रहा था, वो वहाँ पे धर्म की किताबें पढ़ रहा था। भाई क्रूज पे तो हंड्रेड परसेंट कुछ ऐसा हुआ ना कि आपको वहाँ से पकड़ा गया, आपके पास कुछ तो पाया गया। और दूसरी चीज़ मैंने फिर आपके इंटरव्यू में बात कही थी, इसको फिर रिपीट कर रही हूँ, आर्यन खान का सिर्फ आर्यन खान की बात नहीं है इस केस में, इस केस में इंटरनेशनल ड्रग पेडलर्स की बात है। और जिस तरीके से Nawab Malik Sameer Wankhede को रोक रहे हैं काम करने से, बहुत बड़ा शक जाता है कि क्यों ऐसा है कि महाराष्ट्र के बड़े नेता हों, चाहे महाराष्ट्र के बॉलीवुड के बहुत बड़े नायक अभिनायक हों, ये लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं कि ये चाहते ही नहीं कि इसका पर्दाफाश हो, जो इंटरनेशनल नेक्सस है उसका पर्दाफाश किया जाए। प्रॉब्लम क्या है? कल इन्होंने एक्सटॉर्शन के केसेस के भी चार्जेस लगाए, तो एक्सटॉर्शन के केसेस के चार्जेस क्यों लगाए? उन्होंने तो कहा कि मैं छुट्टी लेके अपने डिपार्टमेंट से मालदीव अपने परिवार के साथ गया था, दुबई में कभी गया ही नहीं। आप किसी की सिस्टर को, किसी की वाइफ को, किसी को खुद को, एक अच्छा अधिकारी इस देश में काम नहीं कर सकता। जब अधिकारी काम नहीं करते तो आप ये कहते देखो ये अधिकारी जो है ये काम नहीं करते। आज जब अधिकारी काम कर रहा है, अपनी जान की परवाह नहीं कर रहा है, आप अधिकारी के पीछे, उनकी बहन के पीछे, उनकी पत्नी के पीछे पड़ गए। ऐसा ना हो Nawab Malik साहब, जब जनता आपके पीछे पड़ जाएगी तो आप कहीं के नहीं रहेंगे।
जिस तरीके से ड्रग्स का खेल चलाया जा रहा है बॉलीवुड में, तो ये जो दाऊद इब्राहिम और पाब्लो एस्कोबार को रोल मॉडल समझा जाएगा इस देश में, या जो छत्रपति शिवाजी हैं या महाराणा प्रताप है, इनको आज आने वाली जनरेशन रोल मॉडल समझेगी?
देखिए, आज हमारे साथ, हमारे देश में प्रॉब्लम ये है कि हमारे देश के इतिहास के साथ बहुत खिलवाड़ हुआ। हमारे देश का जो इतिहास लिखा गया वो उन लोगों ने लिखा जैसा वो चाहते थे, वैसा हमारे यहाँ किताबें आई, वैसा किताब इतिहास लिखा गया। हम लोग वो इतिहास पढ़ ही नहीं पाए। हम लोग योद्धाओं का इतिहास पढ़ते ही नहीं, हम शिवाजी का इतिहास पढ़ते ही नहीं है, हम महाराणा प्रताप का इतिहास पढ़ते ही नहीं है। इनके बारे में एक एक लाइन, दो दो लाइन, एक एक चैप्टर रहता है। लेकिन आप, हम मुगलों का इतिहास पढ़ते हैं। अरे हमें क्यों जानना है मुगलों ने क्या किया? हम क्यों जाने हमारे आक्रांता, बलात्कारी, कन्वर्जन करने वाले मुगलों का इतिहास हम क्यों जाने? हम क्यों नहीं महाराणा प्रताप का इतिहास जाने? हम क्यों नहीं झलकारी बाई का इतिहास जाने? हम क्यों नहीं अपने यहाँ के देश के जो योद्धा रहे हम उनका इतिहास जाने? हम क्यों नहीं इस देश की आज़ादी में जो हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई रहे हम उनका इतिहास जाने? हमको मुगलों का इतिहास पढ़ाते हैं। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि आज जब देश में एक ऐसी सरकार है जो हमें सही इतिहास पढ़ाने की कोशिश कर रही है, आज जब इस देश में नार्को टेररिज्म जो चल रहा है उसको ख़त्म करने की बात कर रही है, आज देश के युवाओं को सही रास्ते पर लाने की बात करें तो Nawab Malik साहब को तकलीफ हो जाती है।